क्रोना वाइरेस की तीसरी लहर आने की अशंकाओं को देखते वे केंदरी कैमिनिट सचिव राजीव गौबा ने शनिवार को वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरी उच तरी बैठक की इस उच तरी बैठक में केंदरी सचिव राजीव भूशन और नीती आयोग के सदस डॉक्टर वी के पॉल के साथ ही राजियों केंद शासित प्रदेशों के मुक्च सचिव और अनाधिकारी शामिल हुए हैं राजिव गौबा ने एक दिन पहले क्रोना वैक्सीन की धाए करोड से अधिक डोज लगाए जाने के एतिहासिक उपलब्धी के लिए राजियों और केंद शासित प्रदेशों को बढ़ाई दी है उन्होंने स्वास्त कर्मियों, मुक्च के साधिकारियों, जिलाधिकारिय और राजिव गौबा ने साधियों को उनके प्रयासों के लिए बढ़ाई दी है और ये उमीद जताई है कि डोस की उपलब्धा बढ़ेगी और वैक्सीनेशन की ये गती बर करार रहेगी। राजिव गौबा ने साथी राजियों को ये हिदायत दी है कि करोना प्रोटकॉ करने और उनकी बुनियादी स्वास धाचे में सुझार करने के साथ ही जरूरी दवाएं स्टॉक के लिए भी कही हैं। उनने ये भी कहा है कि क्रोना के मामलों में किसी भी संभावित उचाल को पूरा करने के लिए मानव संसाधन को जल से जद बढ़ाया जाए। महीं स्वा प्रदेश के अधिकारियों से टेस्टिंग, ट्रेसिंग, ट्रीटमेंट और क्रोना के अनुरूप प्यहवार पर जोर देने कले कहा है। जल्दी पहचान, फीवर, हेल्प लाइन शुरू करने और पर रिक्षन किट और दवाओं की परियाद उबलब्दता सुनिश्थित करने जैसे खदम राज्यों को उठाने चाहिए। उन्होंने साहती ये भी कहा कि फीवर सर्वे, कॉन्ट्रैक्ट प्रेसिंग पर भी धिय जान दिया जाना चाहिए। क्रोना वाइरस और क्रोना वैक्सीन से जुड़ी हर अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।